जय हिंद। 12 जुलाई 2022 को भारतीय महिला क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया गया आने वाले COMMONWEALTH GAMES के लिए। तो एक काफ़ी एक अच्छी टीम का चयन किया गया है इस बार, जहां पर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में COMMONWEALTH GAMES में क्रिकेट को शामिल किया गया है। और इस टीम के चयन को देखते हुए हमें यह लगता है कि इस बार एक मेडल तो ज़रूर पक्का है भारत के लिए क्रिकेट से। तो चलिए एक नज़र डालते हैं जो टीम सिलेक्शन है उस पर और कौन से खिलाड़ी हमारे जा रहे हैं COMMONWEALTH GAMES खेलने के लिए। तो अगर हम देखें तो इस टीम को लीड करेंगी भारत की बैटर harmanpreetkaur। harmanpreetkaur के साथ ही इस टीम में है भारत की ओपनर smritimandhana और shafaliverma। साथ ही इस टीम के दूसरे प्लेयर्स पर एक नज़र अगर हम लोग डालें तो यहाँ पर है सभिनेनी मेघना। इसके बाद दो दो विकेट कीपर्स को चयन किया गया है इस बार के COMMONWEALTH GAMES के लिए, जहाँ पर फर्स्ट चॉइस जो विकेट कीपर है वो रहेंगी yastikabhatia और उसके बाद उनके साथ हैं तानिया भाटिया। इसके बाद दीप्ति शर्मा भारत की एक एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है इस टीम के लिए, साथ ही राजेश्वरी गायकवाड़। इसके बाद पेसर्स poojavastrakar और meghnasingh, साथ ही रेणुका ठाकुर भी पेस लाइनअप को लीड करेंगी। इसके बाद आते हैं jemimahrodrigues पर, जो भारत की एक डिपेंडेबल बैटर हैं। साथ ही radhayadav का सिलेक्शन किया गया है इस टीम में। इसके बाद snehrana कमबैक कर रही हैं, जिनको एक चोट के चलते श्रीलंका टूर में शामिल नहीं किया गया था। इस बार COMMONWEALTH GAMES में वो दोबारा से कमबैक कर रही हैं। साथ ही तीन प्लेयर्स को जो है स्टैंड बाय प्लेयर्स के रूप में रखा गया है, उनमें शामिल है कीपर ऋचा घोष, पेसर simranbahadur और स्पिनर पूनम यादव। तो यही है वो प्लेयर्स जो जा रहे हैं COMMONWEALTH GAMES में। आशा करते हैं ये लोग बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि देखकर तो लगता है कागज़ पर ये टीम बहुत ही अच्छी है और बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करने वाली है। तो देखते हैं क्या होता है COMMONWEALTH GAMES में। COMMONWEALTH GAMES के न्यूज़ और अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ। जय हिंद।